आठ दिवसी अधार्मिक कार्य क्रमों का हुआ आगाज कर तेईस अप्रेल को जाकिया शोभा यात्रा वरात्री में भजन संध्याओं का आयोजन किया जाएगा जिसमें प्रसित कलाकार प्रकाश गुर्जर एंड पार्टी गायक कलाकार बीर्बल सिन्ग दान ससिम्रन छेला, कैलाश अपनी प्रस्तुतिया देंगी गौर्तलब की 15 हप्रेल को सीता कुंडक हाटुश्याम जी से सामेर ग्राम तक निशान पाद यात्रा की 16 हप्रेल को कलश यात्रा वहवन 17 हप्रेल को पूर नाहूती वा गनेश जी की मूर्ति स्थापना 18 हप्रेल को देव नारायल मंदिर दान तला से सामेर तक निशान पाद यात्रा, 20 हप्रेल को पलसाना बालाजी मंदिर से सामेर तक निशान पाद यात्रा आज से हरुमान जैनती का जो मेला महुत्सव है वो आठ दिवस्ये मेला महुत्सव प्रारंब हो चुका है और इसका प्रारंब जो है वो खाटु श्याम जी में सीता कुंडे से निसान यात्रा से सुरू हो रहा है और ये 23 तरिक तक ये प्रोग्राम चलेगा और इसमें विविन प्रकार की जहां कियां, निसान यात्राएं और भी कई प्रकार की कारी करम जो है वो सामिल किये गए है और प्रतिवर्स की भाती बल्कि प्रतिवर्स से दिनों दिन ये लगातार मतलब इसकी सुन्दर्ता में इसकी बड़ोती होती जा रही है और यह मेला जो है, यह अरुमान जैनती का जो मेला है ग्राम सामिर में ये एक प्रकार से भाईचारे का एक्ता का और सामाजिक सामंजश्चे का प्रतिक बन चुका है सारे लोग इसमें एक जूटोकर और कंदे से कंदा मिला करके कारी करते हैं बिना किसी बेहदवाओ के सबी लोग प्रसंता पुरुवक इस कारी को अंजाम देते हैं और यहीं पर हानवान जी के मंदिर में गनेश जी का एक नया मंदिर स्थापित किया गया है जिसकी मूर्ती प्रतिष्ठा जो है वो 17 तारिक को राम नोमी को की जाएगी और 16 तारिक एक दिन पहले कलस यात्रा है यनि कल की कलस यात्रा है और 17 तारिक राम नोमी की मूर्टी की प्राणपर्टिष्टा है तो किस प्रोग्राम में आप सभी आमंत्रित हैं और आप सभी भाईयों का यहां हार्डिक स्वागत है बाबा का दसन कीजिए पुन्य लाव कमाईए और हर्मान जी के जनमोच सव पर यहां उपस्तित होकर और बाबा के साथ उनका जनमजीन जो है वो सेलिब्रेट कीजिए आ आप अपने बच्चों का और अपने फैमिली का बड़े तो सेलिब्रेट करते ही हैं आज अब की बार बाबा के साथ सेलिब्रेशन कीजिए बहुत पुन्य मिलेगा आपको ऐसा मेरा विलिप सिस्टम है जैस्याराम आपका नाम मेरा नाम ओम प्रकार सर्मा मंदिर पुजार झादा आपकार सिस्टम है